आज मैं बना रही हूँ साबुत मूंग दाल से फोर इन वन रेसिपी। तो आज मैं चार तरह की रेसिपी बनाने वाली हूँ और हरे मूंग के फ़ायदे तो सभी को पता है। ये एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनने वाला है दोस्तों। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। हेलो दोस्तों, स्वागत है Kanti Easy Kitchen में। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी मूंग को भिगा लिया है और मैंने रात में ही भिगा दिया था, तो ये अच्छे से फूल चुका है और ये भीगने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अगर आप जब भी नाश्ता बनाना हो उसके दो घंटे पहले भी भिगाएंगे तब भी ये बहुत अच्छे से फूल जाता है। तो यहाँ पे हमने धो करके पानी निकाल दिया है और इसको मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें बहुत थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि इसे ग्राइंड करना है और ज़्यादा पानी नहीं डालना है दोस्तों, सिर्फ एक चम्मच पानी डालना है क्योंकि मूंग ऑलरेडी पानी को सोख किया हुआ है। और यहाँ पे हमने लिया है इसमें डालने के लिए एक बारीक कटी हुई प्याज, हरा धनिया, लहसुन और नींबू, हरी मिर्ची, अदरक। तो चलिए हम मूंग दाल पीसने से पहले इसमें लहसुन ले लेंगे। तो मैंने सात से आठ kaliyan लहसुन की ली है और एक टुकड़ा अदरक और इसमें चार हरी मिर्ची को टुकड़े करके डाल देंगे। और इसमें हमने हरा धनिया ले लिया है और कटी हुई प्याज हम बाद में डालेंगे, इसमें जब पीस लेंगे उसके बाद डालना है। तो अब इसे ढक्कन लगा करके और कोर्सली ग्राइंड कर लेना है। तो चलिए मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने ग्राइंड कर लिया है दोस्तों। तो इसे बहुत बारीक नहीं पीसना है, हल्का सा दरदरा और इस तरह का, बहुत गीला भी नहीं करना है, इस तरह की कंसिस्टेंसी में पीसना है। तो चलिए अब इसे एक बोल में निकाल लेते हैं। तो आधा से थोड़ा मैंने ज़्यादा ही मिश्रण निकाल लिया है और थोड़ा सा मिक्सी जार में मैंने अभी बचा के रखी है। तो ये जो गाढ़ा मिश्रण हमने निकाली है बोल में, उसमें बारीक कटा हुआ प्याज ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा प्याज बचा लेंगे बाद के लिए। और इसमें अब जो हमने आधा टुकड़ा लेमन लिया है उसका बीज निकाल करके और रस डायरेक्ट इसमें निचोड़ देंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। तो इसमें ताकि नमक वगैरह अच्छे से मिल जाए और नींबू से टेस्ट बहुत अच्छा आता है और अप्पम सॉफ्ट भी बनता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैं बना रही हूँ हरा मूंग की अप्पम। तो अप्पम बनाने के लिए मैंने अप्पे मेकर को गरम किया है और हल्के से तेल से ग्रीस कर लेंगे, इससे निकालने में आसानी होगी और अच्छे से सिकता भी है। और एक एक चम्मच इसमें मिश्रण को डाल करके और ढक देंगे और ढक करके और सिर्फ एक से दो मिनट ही लगता है दोस्तों इसे पकाने में। गैस का फ्लेम लो रखें, धीमे आंच पे इसे अच्छे से ऊपर तक पकने दें। और पकने के बाद से आप देख सकते हैं जब ऊपर कलर चेंज नज़र आए तब इसे पलट दें। और इस तरह से कर चम्मच के उल्टे वाले साइड से फटाफट से ये आसानी से पलट जाता है। तो ये ट्रिक आप फॉलो करके पलट सकते हैं आसानी से। और ये देखिए हमने अलट पलट करके और इसे बहुत कम तेल में बनता है, सिर्फ एक चम्मच तेल में बना लिया है। और इस तरह से उलट पलट कर पका लें। ज़रूरत पड़ने पर ऊपर से बहुत ज़रा सा तेल डाल सकते हैं और इसे पकने के बाद निकाल लें। तो ये आ, हरा मूंग का अप्पे बन के तैयार है, इसे मैंने निकाल लिया है। तो अब चलते हैं दूसरा डिश बनाने। तो सेम मिश्रण से ये भी बनाना है दोस्तों। तो उसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दिया है गरम होने के लिए, उसमें सरसों का तेल गरम किया है और अब उसी मिश्रण से डीप फ्राई करके हम पकौड़े बनाएंगे। तो ये हरे मूंग का पकौड़ी भी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, बहुत कुरकुरी बनती है। और कुरकुरा करने के लिए इसमें हमने कुछ भी नहीं डाला है दोस्तों, ना ही तो सूजी और ना ही बेसन, ना ही चावल का आटा। फिर भी ये पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और बहुत स्वादिष्ट बनते हैं और हेल्दी भी हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने पकौड़ों को डाल करके उलट पलट के और गोल्डन फ्राई कर लिया है धीमे आंच पे और निकाल लिया है। तो चलिए अब तीसरा और चौथा की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो बचा के रखी थी एक कटोरी मूंग वाला मिश्रण, तो उसे पानी डाल करके अब इसे एक बार अच्छे से पीस लेंगे ताकि ये बारीक हो जाए। और इसे लिक्विड पीसना है क्योंकि अब हमें बनाना है मूंग दाल का डोसा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें पानी मिलाया था ना दोस्तों, तो नमक थोड़ा सा कम हो गया है, तो मैंने बहुत ज़रा सा नमक ऐड कर लिया है और इसे मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद से अब मैंने यहाँ पे प्याज बारीक कटा वाले में से थोड़े से बचा लिए थे और एक छोटा सा टमाटर कट किया है दोस्तों। टमाटर तो बहुत ही महंगे हो गए हैं तो ज़्यादा नहीं काट सकते हैं। तो चलिए अब हम तवा गरम करेंगे नॉन स्टिक और उसके ऊपर हल्का तेल से ग्रीस कर लेंगे और उसके ऊपर डो, डोसा ही ये बन रहा है तो इसको थोड़ा सा मोटा बनाना है क्योंकि मूंग दाल का, हरा मूंग का डोसा मोटा बनता है और बहुत क्रिस्पी नहीं किया जाता है। तो मैंने मोटा मोटा फैला दिया है और उस पर ऊपर से tomato ketchup लगा दिया है अंदर में, ताकि अलग से आप लोगों को इसको अगर नाश्ता बना रहे हैं तो tomato ketchup लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ऊपर से हमने प्याज और टमाटर, हरा धनिया लगा दिया है। तो ये देखने में बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है और खाने में उतना ही स्वादिष्ट लगेगा। ऊपर से हल्का सा इसे प्रेस कर देंगे जिससे प्याज, टमाटर, धनिया निकले ना। और नीचे से बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है, अच्छे से सिक चुका है। तब इसे एक बार पलटा देंगे ताकि प्याज और टमाटर भी हल्के से पक जाएं और ज़्यादा नहीं पकाना है दोस्तों। और फिर पलट लेना है। तो आप ये देखिए नीचे के साइड थोड़ा सा और सेक लेना है और उसके बाद से आप चाहें तो बीच से फोल्ड करके सर्व कर लें या इस तरह से रैप कर लें। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हरे मूंग का डोसा भी बन के तैयार है और इसे इस तरह से कट करके हमने तीन भाग में कर लिया है। तो आप काट के इस तरह से आप इसे बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं। तो दोस्तों, हरा मूंग बहुत ही हेल्दी होता है, इसके खाने के बहुत सारे फ़ायदे भी होते हैं और बहुत कम समय में ये नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। सिर्फ 20 मिनट लगा है ये चार तरह के नाश्ता तैयार करने में। फटाफट से ये बनके रेडी हो जाता है। आप चाहें तो मूंग को भिगा करके और पीस करके रात को ही आप फ्रिज में रख दें और सुबह इसे फटाफट से बना सकते हैं। तो यहाँ पे अब हमने फिर से दोबारा तवा को ग्रीस कर लिया है और उसके ऊपर मिश्रण को फैला दिया है। तो एक एक चम्मच मिश्रण डालने में ये खुद से आकार ले लिया है। उसके ऊपर प्याज और टमाटर हमने लगाया है और मैगी मसाला स्प्रिंकल किया है ऊपर से और उसके ऊपर मोज़रेला चीज़ घी ग्रेट कर दिए हैं। अगर आप चाहें तो प्रोसेस वाली चीज़ भी ग्रेट कर सकते हैं या आप इस पर पनीर ग्रेट कर सकते हैं, उबला हुआ आलू ग्रेट कर सकते हैं। तो इस नाश्ते को आप अपने हिसाब से टेस्टी बना सकते हैं और इसे ढक देंगे, चीज़ इससे मेल्ट हो जाएगा अच्छे से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ऊपर से हमने थोड़ी सी हरी धनिया भी लगा दी है और ये इसको धीमे आंच पर ही ढक करके अच्छे से पकाएंगे, ऊपर तक ये पक जाएगा अच्छे से। आप देख सकते हैं कि नीचे भी अच्छे से सिक गया है और ऊपर भी कलर चेंज हो गया है, अच्छे से पक गया है, क्योंकि इसे एक ही साइड सेकना है, दोनों साइड से नहीं सेकना है। तो आप ये टेम्पटिंग नाश्ते का क्या नाम देना चाहेंगे? मेरे हिसाब से तो ये मिनी हरे मूंग का मिनी पिज़्ज़ा बन के तैयार है। तो बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता बन के तैयार है। चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे फोर इन वन नाश्ता बन चुका है। तो चलिए अब इस नाश्ते को टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं अप्पे को तोड़ कर दिखाती हूँ। ये ऊपर से क्रंची है, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट है दोस्तों। और इसमें हमने कोई इनो या बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा कुछ भी नहीं डाला है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। और पकौड़ी भी बहुत ही क्रिस्पी बनी है। मूंग का पकौड़ी बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में। और यहाँ पे ये आप मूंग दाल का मिनी पिज़्ज़ा, ये भी बहुत ही टेस्टी बनी है और ये डोसा भी तैयार है। तो चलिए अब इसे आप अपने मनपसंद चटनी के साथ इंजॉय कीजिए और इस रेसिपी को ज़रूर बनाइएगा और मुझे वो कमेंट करके बताइए कि कैसा बना आपका। और इसे अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.